डियर स्टूडेंट, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज इस चैनल के के माध्यम से मैं आप लोगों को अलंकार के बारे में पढ़ाऊंगा। अलंकार एक महत्वपूर्ण चैप्टर है जो नाइन्थ से लेकर दसवीं क्लास के सिलेबस में है और बड़े क्लास में भी आप जाओगे तो उसमें भी अलंकार के चैप्टर आते हैं। तो अलंकार को मैं बिल्कुल ही संक्षेप में और बिल्कुल ही आसान तरीके से आपको समझाने का प्रयास करूंगा कि आप इसे आसानी से समझ जाएं और कम से कम समय में समझ करके पेपर में आप अगर आए तो आप इसका लाभ उठा सकें और अच्छे से पहचान सकें कि कौन सा अलंकार है। तो पहले हम अलंकार किससे शुरुआत करते हैं। अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है आभूषण, गहना, शोभा, सौंदर्य, आप कुछ भी कह सकते हैं। यह दो शब्दों के मेल से बना है, अलम और कार। अलम का अर्थ होता है शोभा तथा कार का अर्थ होता है करने वाला या बढ़ाने वाला। करने वाला या बढ़ाने वाला इसका अर्थ होता है। परिभाषा इसका हम इसी आधार पर देते हैं। परिभाषा इसका है शब्दों एवं अर्थों के द्वारा कविता में जो सुंदरता या चमत्कार उत्पन्न होता है उसे हम अलंकार कहते हैं। अब इस परिभाषा को थोड़ा सा और डिटेल में हम जाते हैं। जिस प्रकार से हम सभी पुरुष या स्त्री अपने आप को सुंदर दिखने के लिए क्या करते हैं, सजते हैं, संवरते हैं, गहना आभूषण का प्रयोग करते हैं, उसी प्रकार से कवि क्या करता है कि कविता की सुंदरता को बढ़ाने के लिए शब्द एवं अर्थ रूपी अलंकार अर्थात गहने का प्रयोग करता है और इसके द्वारा कविता की सुंदरता को बढ़ाता है, जिसको कि पढ़ करके हमें और आपको आनंद मिलता है और उसका जो रस है हम अनुभव करते हैं। अब आते हैं हम अलंकार के भेद पर। इसके तीन भेद हैं, ऐसे तो दो ही आपको पढ़ने हैं। शब्दालंकार, इसमें शब्दों के द्वारा अलंकार उत्पन्न होता है। दूसरा होता है अर्थालंकार, इसमें अर्थों के द्वारा अलंकार उत्पन्न होता है। और तीसरा होता है आपका उभयालंकार। उभयालंकार जैसा नाम से ही आपको पता चलेगा, उभय का मतलब होता है कॉमन, अर्थात इसमें दोनों ही आ जाए, शब्द और अर्थ दोनों ही आ जाए। तो शब्दों एवं अर्थों के द्वारा जिसमें अलंकार उत्पन्न होता है उसे हम उभयालंकार कहते हैं। तो आपको आपके सिलेबस में शब्दालंकार और अर्थालंकार है, उभयालंकार को अलग से नहीं पढ़ना है, क्योंकि उभयालंकार इसी में आ जाते हैं, क्योंकि किसी भी कविता में शब्द और अर्थ दोनों होते हैं, इसलिए इसको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं होती है। अब आते हैं हम शब्दालंकार पर।
इसके तीन भेद हैं। आपको तो परिभाषा तो बता ही दिया हूँ, शब्द एवं अर्थों के प्रयोग से जो चमत्कार उत्पन्न होता है उसे हम अलंकार कहते हैं। अब आते हैं शब्दालंकार पर। शब्दालंकार, शब्दों के द्वारा जो कविता में अलंकार उत्पन्न होता है उसे हम शब्दालंकार कहते हैं। अब इसके तीन भेद हो गए। इसमें पहला अलंकार हो गया अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास, इसमें एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति, यानी कि एक ही वर्ण बार बार आए और उसके द्वारा जो चमत्कार उत्पन्न होता है उसे हम अनुप्रास अलंकार कहते हैं। जैसे जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में। अब चारु चंद्र, चारु में च है, चंद्र में च है और चंचल में च है, एक ही वर्ण तीन बार आया तो च च की आवृत्ति से इस कविता की सुंदरता बढ़ रही है, अतः यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। यह सबसे आसान अलंकार है। किसी भी वर्ण का जब बार बार आवृत्ति हो, अर्थात बार बार आए, तो समझ लीजिए कि वहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। अब दूसरे अलंकार पर हम आते हैं। ये शब्दालंकार का दूसरा भेद है यमक अलंकार। <clears throat> इसका शाब्दिक अर्थ होता है जोड़े में होना, जोड़े अर्थात कपल। ये शब्द एक शब्द अनेक बार आते हैं, दो बार आए, तीन बार आए या अल, मतलब अनेकों बार आ सकता है। तो जहाँ एक ही शब्द बार बार प्रयोग हो और हर बार उसका अलग अलग अर्थ निकले, वहाँ यमक अलंकार होता है। जैसे कनक कनक ते सौ गुना मदकता अधिकाए, वो खाए बौराए है यह पाए बौराए। अर्थात कनक, कनक के यहाँ पर दो अर्थ निकल गए। एक कनक का अर्थ होता है धतूरा और दूसरे कनक का अर्थ होता है सोना। एक का अर्थ हो गया धतूरा, दूसरे का सोना। अब यहाँ पर आपको हम बताने का प्रयास कर रहे हैं, कनक, कनक कनक ते सौ गुना, यानी कि धतूरे से सोने में सौ गुना मदकता होता है। एक खाए बौराए नर, अगर आप धतूरे को खाते हैं तो उससे आपको नशा होता है, आप नशे में होकर बौरा जाते हैं। और दूसरा धतूरा का अर्थ होता है सोना, अर्थात धन दौलत को पाकर आप क्या होते हैं, नशे में हो जाते हैं, बौरा जाते हैं और अपने सामने किसी को समझते नहीं हैं। तो इसका यही हुआ कि जिस कविता में अगर एक ही शब्द बार बार आए और दोनों का अलग अलग अर्थ निकले तो आप समझ लीजिए कि वहाँ पर कौन सा अलंकार है, यमक अलंकार है। इस प्रकार से एक और आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे रहीमन पानी राखियो, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। यहाँ पानी के तीन अर्थ निकल गए। या एक पानी का अर्थ होता है रहीमन पानी रखियो, पानी यहाँ पर इज्जत से हो गया। दूसरा पानी हो गया जो चूने में सफ़ेदी के लिए सफ़ेदी लाता है। और तीसरा होता है चमक, मोती में चमक पानी से ही आता है। तो इस प्रकार से पानी के तीन अर्थ निकल गए। तो जहाँ पर एक ही शब्द बार बार आए और हर बार उसका अलग अलग अर्थ निकले तो वहाँ आप समझ लीजिए कि यहाँ पर यमक अलंकार है। अब शब्द अलंकार का तीसरा भेद है श्लेष अलंकार। श्लेष, श्लेष का शाब्दिक अर्थ होता है, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है आपको, श्लेष का अर्थ होता है चिपका हुआ होना, अर्थात एक शब्द से अनेक अर्थ निकल जाए, वहाँ होता है श्लेष अलंकार। जैसे आपको समझा देता हूँ, विपुल धन अनेकों रत्न लेकर आए हो, बतला दो प्रियतम मेरा लाल कहाँ है। अब यहाँ लाल जो शब्द है, लाल के दो अर्थ हो गए, एक होता है पुत्र और दूसरा होता है मणि। तो यहाँ पर एक ही शब्द में दो अर्थ चिपके हुए हैं, श्लेष का अर्थ होता है चिपका हुआ ना। अब इसमें एक ही शब्द से दो अर्थ निकल गए, एक पुत्र और दूसरा मणि। तो जहाँ कहीं भी एक शब्द से अनेक अर्थ निकले वहाँ समझिए कि वहाँ पर श्लेष अलंकार है। मुझे उम्मीद है कि ये मेरा छोटा सा वीडियो आपको पसंद ज़रूर आया होगा और इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपको एक मोटिवेशनल लाइन बोलता हूँ कि हर समस्या सुलझेगी, आप उलझना छोड़ दें और हर मंजिल मिलेगी, आप भटकना छोड़ दें। Thank you very much.